हेलो फ्रेंड्स, जाड़े का समय है, मकर संक्रांति आ गई है। मकर संक्रांति पे काले तिल के लड्डू तो बनाने बनते हैं। कहीं धूप निकल रहा है तो कहीं नहीं निकल रहा है। अच्छे से काले तिल को घर में साफ करके बिना धूप में सुखाए ही काले तिल के लड्डू हम कैसे बनाएं, आइए देखते हैं इस रेसिपी को।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी।
काले तिल का लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम काले तिल लिए हैं। इसमें कुछ अगर आपको घास दिख रहा है तो एक्स्ट्रा उसे निकाल दीजिए बिन करके, और फिर इसमें हम डालेंगे पानी। पानी डाल करके इसे हमें अच्छे से मल मल के धोना है। हाथों से इसे अच्छे से स्क्रब करके हम इसे धोएंगे। जितना हम इसे रगड़ेंगे इसमें से कलर छूटेगा। मार्केट में आजकल तिल आ रहा है, उसमें कलर रहता है जिसे हमको हार्म हो सकता है। इसे हम अच्छे से रगड़ करके मल मल के तिल को धो लेंगे। और देखिए इसे हम साफ कैसे करते हैं। एक छन्नी लेंगे, आप चाहे तो आटा चालने की भी छन्नी ले सकते हैं या इस तरह का आपके पास स्टेनर है तो इससे भी छान सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इस तरह से छन्नी में हमें इस तिल को निकालना है। पानी डालेंगे तो ये तिल ऊपर हमारी तैरने लगेगी और नीचे जो कंकड़ पत्थर होगा वो बैठता जाएगा। जब हम पानी डालते हैं तिल में तो अगर मिट्टी होती है तो वो गल जाती है और कंकड़ पत्थर होता है तो नीचे बैठ जाता है। ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस तरह से हमें इस तिल को धोना है, अच्छे से साफ कर लेना है। जितने बार पानी डालेंगे उतने बार तिल को हम हाथ से स्क्रब कर देंगे। इस तरह से धीरे धीरे इसको पानी के सहारे तिल को हमें छन्नी में डालना है। ये देखिए नीचे थोड़ी सी अभी तिल है और नीचे आपको हम बाद में दिखाएंगे कि जब लास्ट में बचता है कितना सारा इसमें कंकड़ पत्थर। यहाँ धीरे धीरे मैंने सारे तिल को छन्नी में छान लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और तिल को इस तरह से हमको पानी के सहारे छन्नी में निकालना है। ये देखिए नीचे कितना सारा पत्थर, बारीक पत्थर कंकड़ है। अगर ये हम फटक करके ऐसे, उम, सुखाते साफ करते तो ये कंकड़ हमारा नहीं निकलता और ये पानी में इस तरह से निकालने से हमारा पत्थर कंकड़ निकल जाता है और पानी का कलर देखते हैं काला, इसमें काफ़ी कलर मिक्स है। ये हमारी तिल अच्छे से पत्थर से साफ हो गई है, पत्थर अलग हो गया। एक बार फिर हम इसे पानी से धो करके देखते हैं कि कहीं कुछ पत्थर के टुकड़े इसमें चले नहीं ना आए हैं। थोड़ा थोड़ा पानी करके इस तरह से फिर हम तिल को निकाल देते हैं। इस तरह से हम कोई भी अनाज साफ कर सकते हैं। चावल में भी कंकड़ आते हैं, दाल में भी आते हैं। इसे तैयाना कहते हैं।
पहले के लोग इसे तरियाना कहते थे, नीचे बैठ जाता था कंकड़ पत्थर और मिट्टी गल जाती थी। ये हमारा तिल अच्छे से साफ हो गया है। काले तिल के लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम तिल, 200 ग्राम गुड़, काजू बादाम 5-5 ग्राम छोटे छोटे टुकड़ों में और इलायची पाउडर लिया है, छोटी चम्मच एक चम्मच। और कढ़ाई को गरम करके ये धोए हुए तिल को हम हाई फ्लेम पर पहले सुखाएंगे। हाई फ्लेम पे इसे फटाफट चलाते हुए हमें इसका पानी सुखा देना है। अभी हमारी तिल जलेगी नहीं। जैसे ही इस तिल का पानी सूख जाएगा, ड्राई हो जाएगी तिल, हमें गैस का फ्लेम लो मीडियम कर देना है। देखिए ये हमारी तिल सूख गई, एकदम हल्की हो गई है। मैं आपको वीडियो जूम करके दिखा रही हूँ। देखिए हमारी तिल अच्छे से सूख गई है और गैस का फ्लेम हम लो मीडियम कर देंगे। जैसे जैसे ये हमारा तिल भुनना शुरू होगा वैसे वैसे इसमें से आवाज़ आने लगेगा चिटकने का। ये हमारा तिल लो मीडियम फ्लेम पर भुन रहा है। इसे धूप में दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इस तरह से फटाफट धो करके तिल को और आप इस लड्डू को बना सकते हैं। ये तिल भुनने में मुश्किल से पाँच मिनट हाई फ्लेम पर आपको पानी सुखाने में लगता है और दो से तीन मिनट इसको भूनने में लगता है। यहाँ पर मैंने काजू बारीक काट लिया है, बादाम को भी बारीक काट लिया है। आप चाहें तो इसे कूट करके भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे काट करके लिया है। ये तिल के लड्डू में का, ये काजू बादाम बहुत अच्छा टेस्ट करता है। आप चाहे तो मूंगफली के दाने भी इस तरह से क्रश करके डाल सकते हैं। नारियल भी आप ग्रेट करके या नारियल का बुरादा डाल सकते हैं। यहाँ पर हमारी तिल भून गई है। गैस का फ्लेम करेंगे बंद। बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, नहीं तो ये हमारी तिल कड़ू हो जाएगी। तो काले रंग की आपको कलर तो पता चलेगा नहीं, लेकिन अगर ज़्यादा भून देंगे तो ये कड़ू भी हो जाती है। इसे एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे कढ़ाई से। ये थाली में मैंने इसे एक साइड ट्रांसफ़र करके रख लिया है। और फिर कढ़ाई को क्लीन करके इसे हम गैस पे चढ़ाएंगे। और जो गुड़ तोड़ करके लिए हैं 200 ग्राम छोटे छोटे टुकड़ों में हमने इसे तोड़ लिया है, उसमें डालेंगे आधा कप पानी। गैस का फ्लेम लो मीडियम में रखेंगे और इसमें डालेंगे लगभग आधा कप पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर पकाने में बहुत टाइम लगेगा। और इसे हमें इस तरह से चलाना है। जैसे जैसे हमारा गुड़ मेल्ट होगा वैसे वैसे हमारे चाशनी बननी तैयार हो जाएगी। बहुत टाइम नहीं लगता है, मुश्किल से पाँच से आठ मिनट टाइम लगेगा। अगर हम ज़्यादा पानी डाल देते हैं तो चाशनी बनाने में हमको काफ़ी टाइम लगता है। देखिए हमारी चाशनी बनने लगी है।
यहाँ पर हमें तीन तार की चाशनी बनानी है। इसे चाशनी को चेक करने का भी हम आपको फार्मूला दिखाएँगे। यहाँ पर एक बर्तन में पानी ले लेंगे कटोरी में और फिर ये यहाँ पे एक ड्रॉप डालेंगे, एक ड्रॉप, दो ड्रॉप। देखिए इस तरह से ये गोल बनने लगेगा। आप चाहें तो इस चम्मच को भी आप चाशनी उठा करके जब गिराएँगे तो इसमें से अगर तीन तार गिरता है तो ये तीन तार की चाशनी कही जाती है। ये हमारा चाशनी थोड़ा सा और पाँच मिनट पका लिए। देखिए ये हम आपको चम्मच में उठा करके दिखा रहे हैं। ये हमारी चाशनी रेडी हो गई है। जैसे हम पानी में इसे डाल रहे हैं, फटाफट ये देखिए जमने लग रही है। ये हमारी चाशनी बन के तैयार है और इस समय इस तिल को हमें भुने हुए तिल को गुड़ में डाल देना है। चाशनी हमारी रेडी है। गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और फटाफट इसे मिक्स कर देंगे गुड़ को तिल के साथ। ये हमारा मिक्सचर तैयार हो गया है तिल के लड्डू का और गैस का फ्लेम हम करेंगे यहाँ पर बंद। नहीं तो बहुत ज़्यादा अगर गुड़ पक जाएगा तो हमारे तिल के लड्डू सॉफ्ट नहीं होंगे। एकदम अगर कड़ा हो जाता है अगर चाशनी तो तोड़ने से दांत से भी लड्डू नहीं टूटते हैं। एकदम चाशनी परफेक्ट बनना चाहिए, नहीं तो या तो लड्डू बंधेंगे नहीं और या फिर इतने कड़े हो जाएँगे कि तोड़ने पे टूटेंगे नहीं। इसे ठंडा करने के लिए फटाफट इसे हमें चम्मच से चलाना है जिससे ठंडा हो। एकदम ठंडा नहीं करना है, इसे हमें गरम गरम ही बांधना होगा, लेकिन थोड़ा सा टेम्परेचर हाथ से छूने लायक हो जाना चाहिए। जाड़े का समय है तो फटाफट ये ठंडा भी हो जाता है। हाथ में लगाएँगे पानी, आप चाहें तो यहाँ पर देसी घी भी हाथ में लगा सकते हैं। हाथ में पानी लगाकर फिर किनारे से थोड़ा सा इस तरह से उठाना है और हमें इसका लड्डू तैयार करना है। बहुत गर्म है, हाथ से छुआ नहीं जा रहा है। एक लड्डू मैं आपको बना करके दिखा रही हूँ। अभी देखिए एकदम गर्म है, एकदम सॉफ्ट है। जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे ये मिक्सचर हार्ड होने लगेगा। फटाफट हमें लड्डू बाँध लेने हैं, नहीं तो ये जम जाएगा तो एकदम बंध नहीं पाएगा। गरम गरम ही हमें इस मिक्सचर के लड्डू को तैयार कर लेना है। जिधर से ठंडा हो उधर से ये मिक्सचर उठाना है और फटाक से लड्डू बना देना है। किनारे का पार्ट जल्दी ठंडा होता है, बीच का पार्ट गर्म रहता है। चारों तरफ़ से किनारे से हमें लड्डू बनाना है। जब हाथ में चिपकने लगे तो फिर पानी से ग्रीस कर लेना है हाथ को या घी से ग्रीस करना है और फिर इस तरह से लड्डू को तैयार करना है। मैंने सारे लड्डू बना लिए, लास्ट लड्डू है ये देखिए पूरा थाली में ये लड्डू मैंने तैयार कर लिए। मैंने इतने सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। 200 ग्राम गुड़ और 200 ग्राम तिल से इतने सारे लड्डू तैयार हुए हैं। संक्रांति की तैयारी हो गई लड्डू बन करके।
और इस तरह से आप भी घर पे लड्डू बनाइए और संक्रांति एंजॉय कीजिए। लड्डू बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको इस काले तिल के लड्डू की रेसिपी पसंद आती है तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स को शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।